हेलो स्टूडेंट्स, आज हम इस लेक्चर में प्रिपरेशन ऑफ herbarium, herbarium क्या है और herbarium कैसे बनाई जाती है। सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स को प्रैक्टिकल में जो आपकी एक सिंपल रिकॉर्ड बनती है उसके अलावा आपको herbarium भी बनानी पड़ती है। तो herbarium क्या है और ये कैसे बनाई जाती है, हम आज इसके बारे में थोड़ी चर्चा करेंगे और आपको इसकी मेथड पूरी समझाने की कोशिश करेंगे कि आप लोगों को herbarium बनानी है तो आपको कैसे बनानी है और उसको कैसे रखना है। herbarium क्या है? herbarium सूखे पादपों का संकलन है, अथवा हम कह सकते हैं कि it is a collection of dried plant specimens. मतलब जो हम प्लांट्स को सुखाकर उनका ड्राइड स्पेसिमेन बनाते हैं, उनका कलेक्शन herbarium है। herbarium बनाने का जो मुख्य उद्देश्य है उससे हम उस क्षेत्र में मिलने वाले विविध प्रकार के जो प्लांट्स के प्रतिरूप हैं हम उनके बारे में जानकारी इकट्ठी कर लेते हैं और उनके विषय में आवश्यक सूचना एकत्रित करके उनको हम सुरक्षित रख सकते हैं। हम ये कह सकते हैं कि किसी भी क्षेत्र की वनस्पति का प्राइमरी डाटा सोर्स herbarium है। और यदि what is the herbarium, तो herbarium is a collection of plant specimens preserved, labelled and stored in organised manner. जो भी हम प्लांट कलेक्ट करते हैं उनको स्टोर करते हैं और वो सब लेबल्ड होते हैं। तो किसी भी क्षेत्र की वनस्पति का या फ्लोरा का herbarium तैयार करने में हमें उस क्षेत्र के अलग-अलग मौसम में प्लांट्स को जो है इकट्ठा करना चाहिए और उनको प्रॉपरली मेथड से जैसे सुखाया जाता है प्लांट्स को वैसे सुखाकर herbarium शीट पर लगाना चाहिए। अभी आपको हम herbarium शीट्स भी बताएँगे और कैसे प्लांट लगाना है ये आपको बताएँगे। अब तैयार herbarium शीट्स जिस स्थान पर सुखा, प्रिजर्व रखी जाती हैं वे स्थान जो हैं हर्बेरिया कहलाते हैं। तो there are, in world there are so many herbaria और उनमें इतने सारे प्लांट्स प्रिजर्व हैं कि हम यदि किसी नए प्लांट को देखें तो हम, जैसे हमारे इंडिया में भी कई जगह हर्बेरिया हैं और वहाँ जाकर हम कोई भी प्लांट को आइडेंटिफाई आसानी से कर सकते हैं। अब हम यदि मान लीजिए सेकेंड ईयर के जैसे आप स्टूडेंट्स हैं और आपको हर्बेरिया बनाना है तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले अपने आसपास के क्षेत्र के कुछ प्लांट्स, ऐसे प्लांट जिनको आप न पहचानते हों तो उनको आप पहले कलेक्ट करेंगे। लेकिन प्लांट कलेक्ट करने के लिए भी आपको कुछ इक्विपमेंट्स या कुछ सामानों की ज़रूरत होगी और वो प्ला वो सामान जो है देखिए वो हैं, ये आपके इस डायग्राम में क्लियर दिख रहे हैं। यदि हमको प्लांट कलेक्ट करना है तो हमें सबसे पहले एक खुरपी चाहिए या पिक, है ना, खुरपी पिक, जिससे हम प्लांट को जो छोटा हर्ब होता है हम उसको जड़ सहित निकाल लें। और जड़ सहित निकालने से क्या होता है कि हमें उसकी रूट्स की भी जानकारी मिल जाती है। और ये आपका जो एक दूसरा सी में आपको, सॉरी, जो इसमें आपको दिख रहा है, ये है आपका जो है वेस्कुलम, ये है वेस्कुलम। ये एक टीन का या एल्यूमिनियम का बना हुआ एक डब्बा जैसी संरचना होती है और इस डब्बे में हम प्लांट्स को रख लेते हैं। तो उससे क्या होता है कि इसमें जो है पौधों को हम सूखने से बचा सकते हैं। लेकिन हम साधारणतः वेस्कुलम ना भी ले जाएं तो हम प्लास्टिक की जो थैलियां हैं इनमें प्लांट को रख लेते हैं, जिससे क्या होता है कि प्लांट जो है काफ़ी देर तक उसमें मुरझाता नहीं है, वो अपनी सामान्य अवस्था में रहता है। इसके बाद जब भी हम प्लांट कलेक्ट करने निकलें तो हमारे पास एक फील्ड नोटबुक अवश्य होनी चाहिए, क्योंकि जो फील्ड नोटबुक है हम उसमें उस प्लांट की बारे में जानकारी, इंफॉर्मेशन नोट कर सकते हैं। जैसे कि what is the height of plant, plant herb है, शर्ब है, ट्री है, और इसकी लीफ कैसी है, इसकी साइज़ कैसी है, और हम इसको किस दिन कलेक्ट कर रहे हैं, ये कहाँ पर पाया जाता है, इसके पुष्पों का रंग कैसा है, इसकी जो है आर्किटेक्चर कैसी है। मतलब हमको उस ट्री या प्लांट हर्ब जो भी है क्लाइंबर है उसके बारे में हमको जो भी दिख रहा है वो हमें फील्ड बुक में नोट कर लेना चाहिए, जो कि हमें बाद में बहुत सी जानकारियाँ एक साथ एकत्र करने में, इकट्ठी करने में मदद करता है। अब हमने प्लांट तो कलेक्ट कर लिए, लेकिन हम इन प्लांट्स को ऐसे ही हर्बेरिया, हम ऐसे ही इन प्लांट की herbarium नहीं बना सकते। हमें क्या करना होगा, ये जो हमने प्लांट लिए हैं हमें इनको सुखाना होगा, हमें इनको सुखाना होगा। तो इनको सुखाने के लिए एक प्लांट प्रेस स्ट्रक्चर होती है। अब प्लांट प्रेस जो है ये लकड़ी की बनी होती है, जिसमें कि दोनों तरफ ये जैसे दिख रहे हैं आपको लकड़ी के लकड़ी के ऐसे स्क्वायर स्क्वायर बोर्ड टाइप होते हैं और इनको स्क्रू से कस दिया जाता है। इनके बीच में ब्लॉटिंग पेपर या अखबार लगा दिया जाता है जिससे और उसमें जो है प्लांट को प्रॉपरली प्रेस करके सुखाने के लिए रख देते हैं। तो ये पाँच छः दिन बाद हम जब इसको रखेंगे, प्रेस को हम कस कर उसमें जो स्क्रू होते हैं उससे कस कर बाँध देते हैं। और जब हम इसको प्रॉपरली बाँध कर पाँच सात दिन के लिए रख देंगे तो इसकी जो मॉइस्चर है, इसकी नमी जो है वो ब्लॉटिंग पेपर्स द्वारा एब्जॉर्ब हो जाएगी और हमारा जो प्लांट मटेरियल है वो खुल जाए, वो सूख जाएगा। तो इस तरह हमको इसको एक बार भी करना पड़ सकता है। कई बार हमारा प्लांट प्रॉपरली नहीं सूखे तो हमको इसको दोबारा भी करना पड़ सकता है। अब जब हम प्लांट कलेक्ट करने जा रहे हैं तो हमें वहाँ पर कई चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे कि यदि मान लीजिए किसी प्लांट में बल्ब है और राइजोम है, उसका जो इंटरनल नीचे भूमि वाला का अंदर है उसको भी हमको नीचे से ही लेना चाहिए, जिससे हम उस प्लांट को ईज़िली आइडेंटिफाई कर सकते हैं। फिर है कि यदि उसमें मान लीजिए कि वो श्रब है या झाड़ी है तो हमें उसका जो विथ इन्फ्लोरेंसेस वाला पार्ट लेना चाहिए। अधिकतर यदि जब हम इन्फ्लोरेंसेस वाला पार्ट ही लेकर उसका herbarium शीट बनाएँगे, क्योंकि इन्फ्लोरेंसेस से हमें किसी भी प्लांट को आइडेंटिटी फ्लावर और इन्फ्लोरेंसेस से हमें उसको पहचान करने में आसानी होती है। या फिर उसकी फाइलोटैक्सी, फाइलोटैक्सी मतलब उसका पर्णविन्यास की पत्तियाँ किस प्रकार हैं। तो यदि हमें ये देख पता पड़ जाए कि हमारे प्लांट की पत्तियाँ किस प्रकार हैं तो हमें उसको आइडेंटिफाई करने में आसानी होती है। तो और जितनी भी हमें उस प्लांट के बारे में जो भी चीज़ दिखती है वो हमें आसानी, हमें फील्ड बुक में नोट कर लेना चाहिए। तो ये तो हमें प्लांट्स को कलेक्ट करते समय इन बातों का ध्यान रखना चाहिए। अब हम herbarium शीट को कैसे तैयार करते हैं, देखिए ये जो ये आपको ये आपकी पूरी बनी हुई herbarium शीट है। तो आपको प्लांट की इस तरह से herbarium शीट बनानी है। पहले तो आपने प्लांट ले लिया, जहाँ भी आप रहते हैं अपने आसपास के जगह से प्लांट ले लिया, फिर आपको इस तरह से उसकी herbarium शीट बनानी है। देखिए ये herbarium शीट इस मार्केट में बनी बनाई मिलती है, ये herbarium शीट मार्केट में बनी बनाई मिलती है। और herbarium शीट का एक स्टैंडर्ड साइज़ होता है, अधिकतर ये मोटे से काट की होती है और इसका जो एक स्टैंडर्ड साइज़ है, तो आपको स्टैंडर्ड साइज़ की herbarium शीट लेनी है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे कि जैसे हमारे यहाँ प्लांट थोड़ा सा लंबा है, जिसमें कि लंबा हमने काटा है उसको, तो हम उसको इस herbarium शीट पर वी या डब्ल्यू के आकार में मोड़ कर लगा सकते हैं, जिससे कि वो जो है आसानी से पूरा प्लांट हमें दिखाई दे। और जब हमारा प्रेस में हमने प्लांट रख दिया, फिर हम उसको कई बार लगता है कि थोड़ा सा नम अखबार है तो हम अखबार को बदल दें और उनको नम अखबार को थोड़ा सा धूप में रख के भी हम पुनः उनको यूज़ कर सकते हैं। मतलब हमें ये देखना है कि हमारा प्लांट प्रॉपर सूख गया, उसके बाद ही हम उसको herbarium शीट में लगाएँगे। और शीट पर लगाने के लिए हमें अधिकतर जो है को हम लोग जो हैं ग्लू से लगाते हैं, प्लांट को ग्लू से लगाते हैं और कई बार जो है सेलो टेप से भी लगाते हैं, पर सेलो टेप से लगाने में कई बार ईजीली खुल जाता है। और जैसे कि यदि मान लीजिए शीट पर आपने एक प्लांट लगा लिया, अब आपको मान लो उसके सीड मिल रहे हैं या उस प्लांट का कुछ विशेष प्रकार का फल मिल रहा है, तो उसको भी इन्वेलप में पैक करके शीट के साथ रख देना चाहिए, जिससे कि हम उसको बहुत आसानी से बाद में कभी भी हमें वो पहचान में भी आए। अब herbarium शीट पर आपने प्लांट चिपका दिया, लेकिन क्या होगा कि थोड़े दिन में उस प्लांट पर फंगस या नमी आ सकती है, तो इससे बचाने के लिए हमको क्या करना चाहिए, उस पर कुछ केमिकल्स का, का छिड़काव करना पड़ता है। हमें उसमें कुछ केमिकल्स का छिड़काव करना पड़ता है। अधिकतर हम जो है कॉपर सल्फेट या मर्क्यूरी क्लोराइड से herbarium शीट्स को उपचारित कर लेते हैं, जिससे ये काफ़ी समय तक ख़राब नहीं होती है। अब ये आपकी herbarium शीट पर मान लीजिए ये आपकी खाली शीट है और आपने इस पर प्लांट चिपकाया, जैसे ये आपका प्लांट चिपक गया। अब जब आपका प्लांट चिपक गया तो हमको इसके नीचे राइट हैंड साइड पर इस तरह से पूरा लिखना पड़ता है, तभी ये हमारी जो herbarium शीट है ये कंप्लीट होती है। जैसे यदि हमने लिख लिया और फिर हमने इसके दाएँ कोने पर हमको पूरी इसकी डिस्क्रिप्शन लिखनी पड़ेगी, और ये डिस्क्रिप्शन हमको कहाँ से मिलेगी, जो हमारी फील्ड बुक है। हमने फील्ड बुक में इस पौधे के बारे में जितनी भी जानकारी लिखी है वो हम यहाँ पर आसानी से लिख कर उसको पूरा लिख सकते हैं। अब देखिए, जैसे कि इसमें सबसे पहले हमको क्या क्या हम उसका लिख सकते हैं। सबसे पहले लेबल के कि कहाँ का herbarium है, भाई ये जो herbarium है ये कहाँ का है। फिर उसका फील्ड नंबर क्या है, भाई हमने जहाँ पर भी देखा उसका नंबर क्या है। फिर फैमिली का नाम क्या है, हमें पता है ना कि एंजियोस्पर्म के हम जब प्लांट्स को स्टडी करते हैं तो हमको उसकी फैमिली भी हम पढ़ते हैं कि ये किस फैमिली का मेंबर है। तो कुल का नाम, फैमिली का नाम, प्लांट का botanical name of the dried plant, इस सूखे हुए प्लांट का बॉटनिकल नेम, फिर लोकल नेम, उस प्लांट का सामान्य भाषा में वहाँ के लोकल लोग उसका क्या उपयोग कर, क्या नाम लेते हैं, हमें उसका लोकल नेम लिखना चाहिए। फिर किस स्थान से वो प्लांट लिया गया है, name of loc name of the locality कहाँ से लिया गया है, और डेट ऑफ कलेक्शन किस दिन आपने उस प्लांट को कलेक्ट किया है, और सब, और कलेक्टर्स किसने उसको इकट्ठा किया है उसका नाम भी आना चाहिए। नेम ऑफ द कलेक्टर, कौन है जो उस प्लांट को तैयार कर रहा है या उसको जो है उसने प्लांट को कलेक्ट करके और इस तरह से herbarium शीट बनाई है। तो बच्चों आप लोगों को भी ये ऐसे शीट पर प्लांट सुखाने हैं और herbarium शीट तैयार करनी है। देखो ये जैसे herbarium शीट ये बनी हुई है, आ, आप जो है बहुत इससे भी अच्छी herbarium शीट बना सकते हैं। अब देखिए जब हमने herbarium शीटों पर पौधे चिपका लिए, फिर उनके नाम लिख लिए या उसका पूरा का पूरा डिस्क्रिप्शन लिख लिया, तो हम उसको एक फाइल में अच्छे से कर कर और हमको उसमें फंजीसाइड या इंसेक्टिसाइड डालना चाहिए, जिससे कि ये herbarium शीट हमारी बहुत दिनों तक ख़राब ना हो। क्योंकि क्या होगा, herbarium शीट नहीं तो कुछ समय में ये ख़राब हो जाएंगी। तो हमको इनको बचाने के लिए बहुत दिनों तक हमें ये ख़राब ना हो तो हमें क्या करना पड़ता है, इनको इंसेक्टिसाइड। अब इंसेक्ट और जहाँ पर आप herbarium शीट्स रखते हैं हम वहाँ पर नेफ्थलीन बॉल जो हम कपड़ों में रखते हैं वो बॉल्स या डीडीटी भी रख सकते हैं, जिससे कि ये हमारी herbarium शीट्स बहुत समय तक ख़राब ना हो। इसी तरह जो है <clears throat> herbaria बनाकर, herbarium शीट्स बनाकर हर्बेरिया जहाँ पर ये पूरी herbarium शीट्स रखी जाती हैं और वो स्थान कहलाता है हर्बेरिया या पादपालय, हर्बेरिया या पादपालय। तो विश्व में भी कई important herbaria of the world हैं और हमारे भारत में भी कई जगह इम्पॉर्टेंट हर्बेरिया हैं। जैसे कि सबसे बड़ा हमारा जो भारत में है, है हर्बेरिया, जो सबसे बड़ा हर्बेरियम है हमारे भारत में वो है कैलकाटा में। कहाँ पर है? कैलकाटा में। The Central National Herbarium Calcutta, Central National Herbarium Calcutta, ये एक गवर्नमेंट का संस्थान है और इसकी स्थापना अठारह सौ के आसपास हुई थी और इसमें जो प्रादर्श हैं, प्लांट्स के जो प्रादर्श हैं वो बहुत सारे हैं, कम से कम बहुत सारे प्रादर्श हैं और इसका रख रखाव बॉटनिकल सर्वे ऑफ़ इंडिया द्वारा किया जाता है। इसमें बहुत सी नई नई जातियों का भी herbarium है, जिससे कि हम उसको जाके आइडेंटिफाई कर सकते हैं और जिससे कि हमें कि अपने देश का, जैसे यदि हम यहाँ पर देखें तो हमें अपने पूरे इंडिया का फ्लोरा आसानी से मिल सकता है और जिसमें डिस्ट्रिक्ट फ्लोरा भी है। तो इस तरह से हमको वहाँ पर बहुत सी चीज़ें मिल जाती हैं। इसी तरह national botanical research institute, national botanical research institute, राष्ट्रीय वानस्पतिक शोध संस्थान लखनऊ में भी अच्छा herbarium यहाँ का भी herbarium या इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़तालीस में हुई थी और इसमें कम से कम चालीस, इसमें चालीस से पैंतालीस हज़ार, अब जो चालीस से पैंतालीस हज़ार के करीब प्लांट स्पेसिमेन है herbarium शीट्स है तो ये भी एक अच्छा herbarium. तो बच्चों, आपको प्रैक्टिकल एग्ज़ाम में फ़ाइल के साथ साथ हर्बेरिया भी बनानी है। तो इस तरह से आपको herbarium शीट्स बनानी है, जिसमें आप अपने आसपास की लोकेलिटी के कम से कम बीस प्लांट इकट्ठे करेंगे, सुखाएँगे और उनकी उनकी जो है आप शीट प्रिपरेशन करेंगे और इस तरह ये आपका herbarium पूरा कंप्लीट हो जाएगा।